एषा ते विहिता सांख्ये बुद्धिर्योगं त्विमां शृणु, बुद्ध्या युक्तं यया पार्थं कर्मबंधं प्रहास्यसि। प्रिय दर्शकों नमस्कार, एक बार फिर से उपस्थित हूं आप सबके सामने। आज का कार्यक्रम एक ऐसा योग उपस्थित हूं लेकर के जो आपको और लगभग प्रत्येक कुंडलियों में और कई कुंडलियों में आसानी से मिल जाता है, तो बन के रहिएगा, कहीं जाना नहीं है। और कार्यक्रम के आरंभ में बोले गए श्लोक का अर्थ भी बताने वाला हूं। आइए शुरू करते हैं आज का कार्यक्रम। बात सिर्फ इतनी है, और वो इतनी है कि अगर आपकी कुंडली में, अब ध्यान से समझिएगा, कहीं जाकर के नहीं, इधर उधर नहीं, कि अगर आपकी जन्म कुंडली में ये बात बनती हो, लग्न कुंडली के बाद अगर ये बात नवमांश में भी बनती हो कि यहां के अधिपति यानी कि सप्तम भाव के अधिपति नवम भाव में और नवम भाव के अधिपति सप्तम भाव में बैठे हों। अब इसको समझना कैसे है, तो आपकी कुंडली चाहे किसी भी लग्न की हो, लग्न इसे कहा जाता है, यहां जहां एक नंबर लिखा हुआ है, यहां से कुंडली का गिनना शुरू किया जाता है। तो एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह और बारह, ये जन्म कुंडली के बारह भाव जिनमें बारह राशियां बैठी होती हैं। अब ये कोई आवश्यक नहीं है कि यहां हर बार एक ही लिखा होगा, यहां एक भी लिखा हो सकता है और बारह भी लिखा हो सकता है, पर एक से लेके बारह तक के बीच में ही कोई एक अंक यहां लिखा रहेगा। क्लियर है? यहां से बढ़ने के बाद आपको सीधे यहां देखना है कि यहां पे कौन सा अंक लिखा है। अगर यहां पे एक से लेकर के बारह में जो भी अंक लिखा हो आपकी कुंडली में, जैसे अगर एक लिखा यानी कि उसके अधिपति हो गए मंगल, मेष राशि। दो अंक लिखा तो वृषभ राशि हो गई जिसके अधिपति हो गए शुक्र। अगर तीन लिख दिया तो बुध को मान लेना, क्योंकि तीसरे नंबर पे बुध की मिथुन राशि बनती है। चार अंक लिख दिया अगर यहां पे तो कर्क राशि के अधिपति चंद्रमा वहां के देवता हो जाएंगे। पांच लिख देगा तो सिंह राशि के अधिपति सूर्य, और छह तो बुध फिर से कन्या राशि के अधिपति। अगर यहां सात लिख दिया तो यहां के अधिपति शुक्र हो जाएंगे, तुला राशि बन जाती है। आठ लिख दिया गया तो वृश्चिक राशि के अधिपति मंगल, नौ और बारह अगर लिखेगा तो देवगुरु बृहस्पति, और दस और ग्यारह पे शनि जो कि कुंभ और मकर राशियां। तो यहां पे जो भी अंक लिखा हो, अगर यहां के अधिपति, जैसे यहां सात नंबर लिखा है तो सातवें नंबर के अधिपति होते हैं तुला राशि के अधिपति शुक्र। तो शुक्र यहां के अधिपति तो हैं और दरअसल इनको बैठना था यहां पर, बैठे कहां? जाकर के नवें स्थान में।
और नौवें स्थान में 9 नंबर लिखा है, या नौवें स्थान में भी 1 से लेकर के 12 में जो भी अंक बना हो उस भाव के अधिपति यहां बैठे हैं। मैंने बात, बात क्या करी थी कि 9 और 12 अगर लिखा हो तो उसके अधिपति देवगुरु बृहस्पति होते हैं और वो यहां बैठे हैं। तात्पर्य कहने का यह है कि जन्म कुंडली के सप्तम और नवम भाव के अधिपति अगर pariwartan योग कर रहे हो, मतलब म्यूचुअल ट्रांसफर, अपने घर में वो बैठ गए, उनके घर में वो बैठ गए, अगर ये स्थिति बनती हो और साथ ही साथ लग्न के अधिपति मजबूत हो और इन दोनों भावों के अधिपति भी बलवान होते हों, बलवान होने का मतलब है कि वो शनि मंगल राहु केतु से युक्त न हो, कोई पापग्रह का असर बहुत कम होता हो, वो पाप कर्तरी में न फंसे हों, अस्त न होते हों सूर्य से और नीच राशि में न बैठे हों। अगर उनके साथ ये विभिन्न घटनाएं नहीं होती हैं तो ऐसी स्थिति में ये अमारक योग होता है। और ऐसी स्थिति में ये कुंडली में जिनकी भी कुंडलियों में, जिस भी जातक की कुंडली में ये स्थिति बनती है तो वो जातक नीतिवान, गुणवान और प्रभुत्व स्थापित करने वाला धर्मज्ञ होता है, क्योंकि ये धर्म का भाव है और यहां वो विधि का विधाता होता है, स्वयं ब्रह्मा की तरह, जिन्हें विरंची कहा जाता है। अगर ये स्थिति आपकी कुंडली में बन रही है तो अब उसे जरा नवमांश में भी चेक कर लेना चाहिए कि वो कैसी स्थितियों से गुजर रहे हैं। मतलब यहाँ के अधिपति क्या नवमांश में छठे, आठवें और बारहवें भाव के अधिपति तो नहीं बन रहे, या नवम भाव के अधिपति छठे, आठवें और बारहवें के अधिपति तो नहीं बन रहे। ये चेक आपको नवमांश में करना है, इस चार्ट में नहीं। इसमें सिर्फ यही देखना है कि कैसे वो बैठे हैं और किन किन ग्रहों के बीच में बैठे हैं। अब जैसे मान लीजिए कि नवम भाव के अधिपति गुरु आकर के सप्तम स्थान में बैठ गए, अब इनके ही आगे और पीछे शनि और केतु बैठ जाएंगे, तो ये अमारक जो योग बनेगा वो थोड़ा कमजोर हो जाएगा और उसके प्रभावों में कमतरी देखी जाती है। बस एक छोटी सी बात थी, सोचा आपको बता दूं। अब कल का कार्यक्रम जरूर देख लीजिएगा। कुंडली विश्लेषण का कार्यक्रम लंबा होता है, आप लोगों को पता है, पर वो बड़ा ज्ञान से भरा होता है और मुझे लगता है कि वो आप लोगों को जरूर ही देख लेना चाहिए। आ, आज के कार्यक्रम के लिए इतना काफ़ी है। कल एक बार फिर से उपस्थित होंगे आप सबके सामने, पर आज के कार्यक्रम में बोले गए श्लोक का अर्थ बता देता हूं। गीता जी के दूसरे अध्याय के उनचालीसवें श्लोक में भगवान ने बात कही है। क्या कही है? सिर्फ इतनी सी बात। कर्म बंधन तो आप जानते ही हैं, और कर्म बंधन का मूलतया अर्थ क्या है इसको बता देता हूं।
कर्म बंधन युक्त, जिसने अपने कर्मों में अपनी आसक्ति जागृत कर रखी है। मैं ये बात हर बार कहता हूं और हर बार मेरा प्रयास यही होता है कि कर्म में बंधो मत। मतलब उस कर्म में बंधने का मतलब है कि आपने उसके फल की प्रतीक्षा करी और उसके बारे में सकारात्मक या नकारात्मक भाव पैदा किया। कहने का मतलब है कि जो भी आप कर्म कर रहे हैं उसमें किसी भी तरह का प्रकार की अनुरक्ति और किसी भी प्रकार का बंधन नहीं होना चाहिए उसके लाभ और अलाभ की स्थिति को लेकर के। बंधन मुक्त और निर्मूल हो जाइए, निर्मम हो जाइए। उस कर्म से आपका किसी भी प्रकार का वास्ता इस बात से नहीं होनी चाहिए, किसी भी प्रकार से उसका संबंध ऐसा नहीं होना चाहिए कि उसमें आपकी अनुरक्ति दिखे। नहीं ये मुझे मिलेगा, नहीं मुझे ये नहीं मिलेगा। इस चीज से मुक्त होकर के अगर जिसने कर्म कर लिए वह निस्संदेह सफलता को और श्रेष्ठ मति बुद्धि का मालिक होता है और दरअसल वही श्रेष्ठ योगी भी होता है। आप जो भी काम करें उसमें किसी भी तरीके का वैर न रखें, निर्वैर हो जाएं, और ये सबसे बड़ी और ऊंची बात होती है। आ, आज के कार्यक्रम के लिए बस इतना ही। कल एक बार फिर से उपस्थित होंगे आप सबके सामने, तब तक के लिए इजाजत दीजिए। आ, कल का कार्यक्रम देखना जरूर, बिल्कुल जरूरी है। तब तक के लिए बहुत बहुत नमस्कार।